आज हम आपको English में time बतना सिखाएंगे अगर आपको पूछे कितना बज रहा है तो आप Youngness में उसे कैसे reply दोगे चलिए आज हम को बताते हैं तो अगर जैसे बोलना है 5 बजा है 10 बजा है 12 बजा है तो आप simply English में बोलते हो उसे It is 5 o'clock It is 10 o'clock It is 12 o'clock बट अगर आपको बोलना है साड़े चार बज़े है, साड़े दस बज़ा है, या साड़े साथ बज़ा है, तो आप उसे कैसे बोलोगे? चलिए हम आपको बताते हैं, rule number one, साड़े सब्द के लिए हाफ का यूज करें, तो बोलोगे आप, it is half fast four, it is half fast ten, it is half fast seven, rule number two, पौने सब्द के लिए quarter two का यूज करें, चलिए पौने चार बज़ा है, पौने तीन बज़ा है, पौने ग्यार बज़ा है, अगर बोलना हो तो आप बोलोगे, it is quarter two four, it is quarter two three, and it is quarter two eleven, Rule number 3, सवा सब्द के लिए quarter past का यूज करें तो चलिए, सवा 5 बजा है जैसे, सवा 9 बजा है, सवा 3 बजा है यह अगर बोलना हो तो आप English में कैसे बोलोगे It is quarter past 5, it is quarter past 9, it is quarter past 3 Rule number 4, बाकी है के लिए 2 का यूज करते हैं जैसे 5 बजने वाला है, 12 बजने वाला है, 6 बजने वाला है यह बोलना हो तो आप बोलोगे It is to 5 o'clock, it is to 12 o'clock, it is to 6 o'clock